Hello students, welcome to my YouTube channel. तो आज हम पढ़ेंगे सिंपल प्रेजेंट टेंस और इसके ऊपर हम कुछ Worksheet का जो है वो काम करेंगे। टेंस की जब हम बात करते हैं तो इंग्लिश ग्रामर में बेसिक जो नॉलेज है वो हमारे पास टेंसेस से ही शुरू होती है। तो ये जो टॉपिक है ये seventh, eighth, ninth, tenth onwards classes में जो है पूछा भी जाता है। तो इसकी हम नॉर्मल एग्जाम्पल्स जो है वो देखेंगे। तो एग्जाम्पल्स करने से पहले हम देखेंगे कि सिंपल प्रेजेंट टेंस में हमारे पास क्या रूल है इसका। देखिए, कोई भी सेंटेंस जब हम लिखते हैं तो उसके अंदर एक चीज़ होती है subject plus verb plus object. एक सेंटेंस फॉर्मेशन में ये तीन चीज़ें जो हैं वो बेसिक चीज़ें होती हैं। सब्जेक्ट और वर्ब होता है, ऑब्जेक्ट नहीं भी हो सकता है। जैसे मैं लिखता हूँ राम प्लेज फुटबॉल, इस तरीके से। तो यहाँ पर मैं राम की बात करूँ, वो सब्जेक्ट आया, प्लेज हमारे पास क्या हो गया वर्ब, और फुटबॉल इज ऑब्जेक्ट। सब्जेक्ट का मतलब हो गया जो मेन जिसके बारे में बात हो रही है, और verb means action words. You are all familiar with, uh, familiar with the words that action words means verbs जिसे हम कहते हैं। इसमें एक्सिलरी वर्ब्स भी होते हैं, मेन वर्ब्स भी हमारे पास आते हैं। तो उसी तरीके से हम प्लेज मतलब एक्शन वर्ड की राम क्या करता है, खेलता है। तो जब हम सिंपल प्रेजेंट टेंस की बात करते हैं तो इसका हमारे पास रूल क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस एस या ई एस होता है, प्लस हमारे पास आ जाता है ऑब्जेक्ट आ जाता है। ठीक है, क्लियर। अब यहाँ पर एस या ई एस की एक्सेप्शन हमारे पास क्या आती है, अगर जो हमारा सब्जेक्ट है वो हमारे पास अगर सिंगुलर में है, सिंगुलर सब्जेक्ट होगा, तब हमारे पास वर्ब की जो है एस या ई एस जो है वो लगेगा। अगर ये हमारे पास सब्जेक्ट प्लूरल आ जाता है तो हमारे पास एस या ई एस जो है वो नहीं यूज करते, फिर simple first form of verb ही हमारे पास यूज होगी। क्लियर। जैसे मैं लिखता हूं राम, ये मैंने एग्जांपल लिखी हुई है, राम प्लेज फुटबॉल। तो राम जो है वो हमारे पास सिंगुलर है तो प्लेज आ गया, फुटबॉल करता है। अगर मैं इसको ले लूं दे, दे मीन्स वे, बहुत सारे लोग हो गए, तो वहां पर मेरे पास सिंपल आएगा दे प्ले फुटबॉल। क्लियर। तो ये बेसिक रूल जो है उसको हमें फॉलो करना है। और इसके अंदर हमारे पास अगर हम इसकी हिंदी करने जाते हैं तो वो रूटीन या हैबिचुअल सेंटेंसेस हमारे पास आते हैं कि वे फुटबॉल खेलते हैं। लास्ट में जिनके ते वाले सेंटेंसेस आते हैं, हम खाते हैं, हम सोते हैं, हम स्कूल जाते हैं, इस तरह के बेसिक सेंटेंसेस जो हैं वो इसके अंदर आते हैं। तो अब हम इसकी जो है एक्सरसाइज लेंगे। एक्सरसाइज के अंदर हमारे पास देखिए सिंपल प्रेजेंट टेंस के अंदर हमारे पास एक्सरसाइज की जब मैं बात करता हूँ तो सबसे पहला मेरे पास सेंटेंस है my friend dash me, bracket में आपके पास वर्ब दिया गया हेल्प। सिंस माय फ्रेंड, एक ही फ्रेंड की बात हो रही है तो यहां पर आएगा हेल्प्स, क्योंकि हमें जो है वो रूल पता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस एस या ई एस। तो वर्ब यहां पर हेल्प दिया है तो उसके साथ आ गया हेल्प्स। आई जो है उसके साथ भी हमारे पास जो है प्लूरल वर्ब लगता है तो आई स्लीप सिंपल आएगा, I sleep late on Sunday, Saturday sorry.
He dash to beach every weekend. He is a singular, so go का क्या बन जाएगा हमारे पास, गोज बन जाएगा क्योंकि ई एस लग जाएगा हमारे पास। They dash to college daily, तो दे मीन्स बहुत सारे हैं, तो दे का जब सिंपल है तो सिंपल हमारे पास वर्ब का वैसे की वैसी आ जाएगी। They go to college daily, कि वो रोज जो है वो कॉलेज जाते हैं। डू आगे है नेक्स्ट हमारे पास, kids do not dash medicine. Kids मतलब बहुत सारे बच्चे हैं, प्लूरल है, do not like the medicine, so the verb is like. Do you dash help, do you need some help, do you, here the verb is need and the subject is you, so we can use the verb as a need. Does he want to take admission in college, अब यहाँ पर ही लगा है लेकिन यहाँ पर वांट आएगा क्योंकि यहाँ पर हमारे पास ई एस लग गया है इंटेरोगेटिव्स में, तो जब इंटेरोगेटिव्स में हमारे पास यहाँ पर ई एस लग जाता है तो वो ऑलरेडी हमारे पास बन जाएगा। नेक्स्ट है does David dash game properly, कि क्या डेविड जो है वो खेलता है, तो अगेन हमारे पास ई एस लग गया है तो हमारे पास आएगा does David play game properly. Do you like to play chess, इसी तरीके से नाइन टेंथ वाला है she dash how to speak Spanish, means she knows, क्योंकि शी जो है वो हमारे पास सिंगुलर है। अगर हमारे पास होगा शी, ही, इट होगा या कोई सिंगुलर किसी का नाम वगैरह होगा तो उसके साथ हमारे पास एस या ई एस लगता है। अगर हमारे पास प्लूरल में होगा, दे होगा, वी होगा, आई होगा, तो वहां पर हमारे पास प्लूरल वर्ब लगता है। क्लियर? बाकी के जो 11, 12, 13, 14 और 15, this is a homework for you guys. You have to do, you have to check what we can fill in it these blanks. Simple I dash two words, आपको सिर्फ मेन सेंटेंस चेक करना है। सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट जो है वो आपने देखना है कि कौन सा सब्जेक्ट हमारे पास सिंगुलर है, प्लूरल है या क्या चीज़ है, और ये हमें फिल कर देना है। क्लियर? Thank you.